नमस्कार दर्शकों, The News में आपका स्वागत है। राजस्थान के रण में बहुत सियासी उठक पटक चल रही है। बड़ी खबर सामने आई है कि शनिवार को सचिन पायलट के दो नेताओं ने, बहुत बड़े नेता हैं, एक नाम है सुरेश मिश्रा और एक नाम है Jyoti Khandelwal. देखिए, इन दोनों नेताओं ने Congress पार्टी से इस्तीफा दे दिया और एक और बहुत बड़ा खुलासा सुरेश मिश्रा जी ने किया है। सुरेश मिश्रा देखिए ब्राह्मण सभा के अध्यक्ष भी रहे हैं, सांगानेर से वो चुनावी टिकट मांग रहे थे, लेकिन Congress पार्टी ने उनको तवज्जो नहीं दी, तो नाराज होकर पार्टी से उन्होंने BJP को ज्वाइन कर लिया। Jyoti Khandelwal हवा महल से टिकट मांग रही थी, किशन पोल विधानसभा सीट से टिकट मांग रही थी, नहीं मिला टिकट। क्या हुआ, BJP में शामिल हो गई। ये दो बड़े चेहरा हैं जिन्होंने अब यहां पर पायलट की भी मुश्किलें बढ़ा दी, अशोक गहलोत की भी मुश्किलें बढ़ा दी और Sonia Gandhi, Rahul Gandhi की भी मुश्किलें बढ़ा दी हैं। सुरेश मिश्रा जी की मैं बात करूंगी मुख्यतः, बहुत बड़ा खुलासा किया है कि Congress हिंदू विरोधी है। इसके साथ मैं आपको बता दूं, केवल Congress के बारे में हिंदू विरोधी चेहरा ही नहीं बताया, उन्होंने इतनी बड़ी बात कह दी है जिससे सचिन पायलट की यहां पर तवज्जो कम हो रही दिखाई दे रही है। आप सबको पता होगा कि Congress पार्टी में सचिन पायलट की उतनी इज्जत नहीं है जितनी होनी चाहिए। एक युवा नेता है, एक तेज तर्रार नेता है, लेकिन किस तरीके से यहां पर खून की चिट्ठी लिखकर उन्होंने मुख्यमंत्री बनाने की मांग की थी सचिन पायलट को। सचिन पायलट ने जब भ्रष्टाचार के खिलाफ एक दिन का अनशन किया था तो यही सुरेश मिश्रा जी हैं जिन्होंने उनका साथ दिया। और आपको मैं बता दूं, सचिन पायलट के ये बेहद करीबी सुरेश मिश्रा जी का कहना है कि पायलट को बिल्कुल Congress पार्टी तवज्जो नहीं देती है। इसके साथ उन्होंने कहा कि सचिन पायलट को कोई नहीं पूछ रहा है, Congress ने एक युवा नेता का सियासी करियर खत्म कर दिया है। बड़ी खबर, किस तरीके से Congress पार्टी ने सियासी करियर खत्म कर दिया है सचिन पायलट का, इसका उजागर कर रहे हैं सुरेश मिश्रा जी। सुरेश मिश्रा वही हैं जिन्होंने मल्लिकार्जुन खड़गे को खून से चिट्ठी लिखी थी। आपको बता दूं 2022 की बात, जब गहलोत के विधायक आक्रामक मूड में आ गए थे, कहीं सचिन पायलट को मुख्यमंत्री ना बना दिया जाए और एक कह लीजिए एक बहुत बड़ा विद्रोह यहां पर शामिल होता दिखाई दिया था। उसके बाद से ही गहलोत और सचिन पायलट की दूरियां बढ़ती गई बढ़ती गई और जिसका अभी भी खात्मा नहीं हो पाया है। लेकिन सचिन पायलट और गहलोत इस चुनावी मुकाबले के कारण दोनों इस गिले शिकवे को मिलाकर यह दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे अंदर भाईचारा है। आपको याद दिला दूं, सुरेश मिश्रा ने खून की चिट्ठी लिखकर मल्लिकार्जुन खड़गे से यह मांग की थी कि यहां पर सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाया जाए। सचिन पायलट का सियासी करियर खत्म होने तक की बात कही उन्होंने और यह भी कह दिया पायलट के पास कोई अधिकार नहीं है, हम सब मजबूर थे, हम सब क्या करते, ऐसे में मेरे पास कोई विकल्प बच ही नहीं रहा था। उन्होंने कहा कि सचिन पायलट के उनके जैसे समर्थक को किनारे कर दिया गया है। सुरेश मिश्रा ने बता दिया अब Congress पार्टी हिंदू विरोधी है। देखिए, शनिवार को Jyoti Khandelwal, सुरेश मिश्रा ने Congress पार्टी को अलविदा कहकर BJP का दामन थाम लिया। अब मैं आपको बता दूं, Congress के कई दर्जन नेता हैं राजस्थान के जो BJP गुट में शामिल हो चुके हैं और बहुत बड़ा झटका, सबके मुंह से एक ही बात निकल रहा है कि Congress पार्टी में बिल्कुल भी बात विधायकों की नहीं मानी जाती, केवल सुनी जाती है गहलोत साहब की और आला कमान अपनी चलाते हैं। आपको तो पता होगा, सचिन पायलट ही नहीं, कई ऐसे Congress नेता कह चुके हैं कि आला कमान जो फैसला करेगी हम मजबूर होकर समझेंगे, सुनेंगे। क्यों ऐसा कहते हैं? क्योंकि सचिन पायलट ने यह दिखा दिया इशारों में कि उनकी उतनी दाल नहीं गलती है जितनी गहलोत की गलती है। आपको बता दें, अलग बात है, इस बार की सूची में जो Congress पार्टी की सूची आई है एक दो, उसमें अलग बात है सचिन पायलट के विधायकों की टिकट्स को क्लियर किए गए हैं, लेकिन वो इसलिए ताकि पायलट नाराज नहीं हो जाए। इतनी तवज्जो पायलट को नहीं मिलती दिखाई दे रही है। आगे मैं आपको बता दूं, यहां पर एक और करीबी Jyoti Khandelwal ने भी छोड़ दिया Congress पार्टी का साथ और उन्होंने भी धरने पर वो बैठी थी, ये भी पायलट की करीबी हैं, उन्होंने भी धरने पर पायलट का साथ दिया था। इस तरह पायलट के हर कदम पर वो खड़ी नजर आई, लेकिन इस बार उन्होंने टिकट मांगा तो Congress पार्टी ने उनको टिकट नहीं दिया खंडेलवाल, Jyoti Khandelwal को, तो उन्होंने वहां से अलविदा कह दिया। सचिन पायलट की मुश्किलें बढ़ी जा रही हैं। आपको बता दें, यहां पर कहा था मल्लिकार्जुन खड़गे से सुरेश मिश्रा ने खून की चिट्ठी लिखकर, कितनी बड़ी बात है, अपने नेता के लिए खून की चिट्ठी लिख रहे हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे को 2022 में कहा पार्टी में जबरदस्त अंतरकला है, बचा लीजिए कर, और इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि सार्वजनिक रूप से मुख्यमंत्री बनाने की बात तक कह डाली उन्होंने कई बार। सुरेश मिश्रा जो कि ब्राह्मण समाज के अध्यक्ष भी रहे हैं और बहुत बड़े नेता ये सुरेश मिश्रा सचिन पायलट के माने जाते रहे हैं। उन्होंने घमासान पर निंदा भी की थी कि पार्टी जल्द एक्शन की मांग करे। सचिन पायलट के विरोध में जो गहलोत के कई विधायकों ने अपना धरना दिया, उस पर सुरेश मिश्रा ने खून की चिट्ठी लिखी थी और कहा था कि जल्द एक्शन करे पार्टी। कुछ नहीं हुआ, सचिन पायलट को भी कोई तवज्जो नहीं मिली, सचिन के विधायकों को तो रहने ही दीजिए। यही वजह है कि पायलट के अब एक एक बड़े नेता छोड़कर जा रहे हैं और कह रहे हैं सचिन पायलट की पार्टी में कोई इज्जत नहीं है, आक्रामक रूप में है। अब तो देखिए वो अब इस बात का ऐलान कर चुके हैं कि Congress जो है हिंदू विरोधी है। इसके साथ गहलोत की बात करें, राजस्थान का जो रण तैयार हो रहा है उसमें गहलोत की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। गहलोत सरकार हर तरीके से घिर गई है। वैसे भी जो सर्वेज आ रहे हैं उसमें ही गहलोत की हवा निकल रही है। 48% आज सर्वे आया कि BJP की सरकार बनेगी, वहीं 42% Congress की आया और 10 लोगों ने कहा, 10% लोगों ने कि हमें नहीं पता है क्या होने वाला है। इसके पहले भी AAP सर्वे आया था, वो भी 125 सीटें BJP को दिल, दिलवा रही थी उस सर्वे में। और देखने वाली बात होगी कि इतनी मुश्किलों में खड़े सचिन पायलट और अशोक गहलोत क्या करते हैं। अशोक गहलोत की वजह से सचिन पायलट जैसे बड़े तेज तरार नेता का करियर खत्म होने तक की बात, ये बहुत बड़ी बात है। पायलट जो है देखिए इंतजार में है। पायलट ने अनशन किया, पायलट ने बहुत ड्रामेबाजी भी की राजस्थान में, लेकिन आला कमान ने उनकी एक ना सुनी। गहलोत ने बार बार कहा कि पायलट जो है वो सुरक्षित हैं, पायलट जो है फ्री हैं, उनके टिकट्स क्लियर हो रहे हैं, लेकिन ये कहा जा रहा है इनडायरेक्टली अटैक है।
ये गहलोत बार बार दिखा रहे हैं कि हम ही मुख्यमंत्री बनेंगे, हमारे सिवा मुख्यमंत्री कोई नहीं बनना चाहिए। अध्यक्ष के पद पर भी इनको नहीं बिठाया गया। इसके साथ पायलट को जब चुनाव के पहले टीम तैयार की जाती है, उसमें भी एक भी टीम में पायलट को मुख्य पदों की ज़िम्मेदारी नहीं दी गई है। यह दिखाता है कि कितना ज़्यादा भेदभाव और Congress पार्टी अंतरकला से जूझ रही है। आगे मैं आपको बता दूँ, ये भी चली गई, Jyoti Khandelwal भी और सुरेश मिश्रा भी चले गए और इसी के साथ गहलोत गुट के कई ऐसे विधायक हैं जो सचिन पायलट को तवज्जो ना मिले, ये पुरजोर कोशिश कर रहे हैं। गहलोत ने भी कह दिया, मैं कुर्सी को छोड़ना चाहता हूं, लेकिन कुर्सी मुझे नहीं छोड़ रही है। और इस तरीके से इतने यहाँ पर ईमानदार नेता रहे जिन्होंने खून की चिट्ठी अपने नेता के लिए लिखी आला कमान से, उनका BJP में शामिल होना यह दिखाता है कि Congress में ताला लग चुका है अलग विधायकों के लिए। Congress पार्टी में कुछ नहीं बचा है गहलोत के अलावा। और सबसे ज्यादा राज्य जो है वो राजस्थान है, जो अभी चुनावी मूड में है, लेकिन सबसे ज्यादा राजस्थान राज्य है जिसमें लड़ाई झगड़े अंतरकला चरम सीमा पर है और ये Congress पार्टी की क्रेडिबिलिटी भी कम कर रही है। ये बड़े नेता BJP में शामिल हो चुके हैं और जिस तरीके से गहलोत का दबदबा दिख रहा है, कहा जा रहा है आने वाले समय में और एक दर्जन नेता जो है BJP में जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो गहलोत अपने करीबियों को टिकट दिलाने में सफल हुए, सचिन पायलट के कुछ विधायकों का टिकट क्लियर हुआ है, लेकिन उसके बावजूद भी सचिन पायलट का सियासी करियर खत्म होने की बात, इसके साथ निराशा हाथ लगना, लगातार विधायकों को टिकट ना मिलना, टिकट बंटवारे की वजह से ही यहां पर गहलोत और आला कमान मिलकर सूची तैयार नहीं कर रहे थे। तो ये तमाम बातें अगर आप सियासी घटनाक्रम को जोड़कर देखें तो राजस्थान की स्थिति Congress पार्टी की बेहद बुरी है और Congress पार्टी सोच रही है रिवाज बदलता है उसके रिकॉर्ड को हम तोड़ेंगे। देखिए गहलोत बार बार कह रहे हैं Congress पार्टी का रिवाज नहीं बदलेगा, राजस्थान में हम रिवाज बदलता है उसको भी तोड़ देंगे। और उन्होंने कह दिया कि किस तरीके से यहाँ पर चुनावी अभियान के दौरान ये एकदम जोर पकड़ रहा है। पार्टी के दो कद्दावर नेता BJP में शामिल, बहुत निराशा की बात Congress पार्टी के लिए। तो सत्ता परिवर्तन के रिवाज को बदलने में Congress पार्टी यहाँ सफल होती है या नहीं, देखने वाली बात होगी। और गहलोत कितना ज्यादा पायलट को झुकाएंगे ये भी हम देखेंगे, इस पर भी आगे हम आपको अपडेट देंगे। लेकिन यहां देखा जा रहा है कि पायलट बगावत नहीं कर रहे हैं। पायलट ने कई बार ऐलान कर दिया कि मैं बगावत नहीं करूंगा, मैं आला कमान को सर पर बिठाता हूं, मैं उनकी बात सुनता हूं। तो ये अजीबो गरीब कह लीजिए राजस्थान का मैच तैयार हो रहा है। देखने वाली बात होगी इस मैच में किसकी हार होती है, किसकी जीत होती है। आप बने रहिए, आपकी जो भी राय हो आप रखिए।